एन्टी ए यूजी सिनेट यानि निमिजिनेट डाउलोड इताउन गूगल प्लेश्टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो गढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहrickता सिनेट अब आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल निमिजिनेट पर दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं क्लास्रूम कमिन्यूकेशन के बारे में कि हम किस तरह से effective classroom communication कर सकते हैं और इसमें से बहुत से question आए हैं दोस्तो और आगे भी आने के संभावना है यह बहुत important topic है तो इस video का पूरा देखना और ध्यान से देखना क्योंकि इसमें से बहुत से question आते हैं दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं communication model की कुछ basic communication model हम करने वाले हैं और इन में से अब question आने लग गए है यह जो question है अभी जून 2019 में आया है इससे related तो यह जो topic है हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा जरूरे है क्योंकि आगे भी इसमें से question आने के संभावना है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना चलिए दोस्तो अब हम बात करते हैं classroom communication की यह हम किस तरह से बहतर कर सकते हैं देखिए classroom communication के अंदर जो सबसे पहली बात आते कि हमारा जो classroom communication उसका मुख्य उदेश से क्या है और इसमें से दोस्तो पहले भी दो बार question आ चुके हैं और आगे भी आने के संभावना है देखिए जो हम classroom communication कर रहे हैं उसका मुख्य उदेश से संग्यानात्मक अनुच्छेतर अगर हम English में बात करें तो इसे cognitive domain हम कहते हैं देखिए इसका simple भासा में मतलब क्या है कि हमारा जो communication वो इस तरह का होना चाहिए कि बच्चे के अंदर ग्यान बढ़े उसमें समझ बढ़े उसमें आवेतन, vislation, sensation करने की समता बढ़े देखिए इसका मतलब क्या है कि बच्चे के अंदर argument करने की समता है वो विक्सित हो, बच्चे को अगर कोई बात बताई जाये तो वो उसके समझे सोचे समझे और अगर कोई बात उसे समझ में ना आए तो वो argument करें टीचर के साथ कि टीचर ये बात इस तरह से भी हो सकती है या नहीं हो सकती यानि कि उसके उपर अच्छे तरीके से विचार करें तो इस तरह की जो बाते होते हैं उसे हम कहते हैं संग्यानात्मक अनुच्छेत्र कहते हैं कोगनेटिव डोमेन कहते हैं तो यह चीज आप ध्यान में कम्निकेशन होते हैं उसके अंदर मुख्य किन बातों का ध्यान रखना होता है एक टीचर को अब देखे सबसे पहली जो बात है वो हम करते हैं सिक्षार्थे में रूची पैदा करना अब टीचर का सबसे पहला काम यह है कि उसको इस तरह से कम्निकेट करना चाहिए कि जो स्टूडेंट है उनको इंटरेस्ट आए पढ़ने में मज़ा आए अगर मज़ा आएगा तभी वो अच्छे से पढ़ पाएगा और अगर कलास म अगर ऐसे ही बोरियत साब माहूल होगा तो क्या होगा कि बच्चे को नींद आएगी और वो अच्छे से नहीं पढ़ पाएगा उसका ध्यान वो इदर उदर भटकेगा तो इन चीजों का हमें ध्यान में रखना जरूरी है यही बाते हमने इस नोट्स में लिखिए आप इ नहीं जानता अब देखे कई बाते ऐसी होते हम नेगटिव कह देते भी देखो मुझे इसके बारे में नहीं पता आप बताईए स्टूडेंट मैं से आप मैं से कोई बताईए कि इस सवाल का जवाब क्या होगा मुझे नहीं पता इस तरह की बाते कहें कि हम उनमें रूची पैदा कर सकते हैं रूची पैदा करने के बहुत चे तरीके हो सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास विश्य वस्तू को संगठित करना और गनाईज कंटेंट मैटर अब देखिए इसके अंदर क्या होता है कि पाठे पुस्तक को तरक संगत धंग से सरंचि पैदे उसके लिए यह है कि हमें उससे कहानी बतानी चाहिए कोई एक्जामपल देना चाहिए और अगर हमारे पास कोई डैमो हो या कोई वीडियो हो तो वो हमें दिखानी चाहिए यानि कि उससे संबंदित जितरा भी हमारे पास मैटर है वो एकठा करना चाहिए जिससे ब रूप पुन रावलोकन अब रिव्यू अकॉर्डिन टू अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों परमुख विचारों और अवधारणाओं को दोहराना चात्रों के उनके महतों पर बल देना मुख्य बिंदू और विचारों की संग्सेप में एक दूसरे के साथ तुल्ला कर ना इसका मतलब यह दोस्तों कि कई चीजे ऐसी होते जो इंपॉर्टेंट होते हैं तो उन चीजों को हमें कलास के अंदर बारबार दोहराना चाहिए उनको बारबार रिलेट करना चाहिए अब जैसे मानके से लिए कि हमने कुछ बात बता दी ठीक है और फिर हम कहीं घूमन उसको रिलेट करके चलना चाहिए उसको रिव्यू करना चाहिए बार बार दोहराना चाहिए ताकि बच्चे के दिमाग में वो चीजे अच्छे से बैठ जाए तो यह होता है रिव्यू अकॉर्डिंग टू अब्जेक्टिव और आगे दोस्तों परती पुष्टी यह चाहिए और पूछना चाहिए कि किस-किस ने किया है या नहीं किया यानि कि उनको सभी तरह से बाते पूछनी चाहिए फीडवैक लेना चाहिए कि क्या हमने आपको पढ़ाया वह आपको समझ में आया या नहीं आया और और भी कई तरह कि फीडवैक हो सकते जैसे कि कोई ब feedback लेते रहना चाहिए और हमारी जो पढ़ाने का तरीका उसमें भीLove लेना चाहिए उन से पोछना चाहिए कि क्या हम जो पढ़ारें वह सही पढ़ारे darker रहे गल्त पढ़ारें खया है ये सबी बाति हमें पूझी में चाहिः feedback कोना बहुत ज्यादा जरूरी है और इसके अंदर कई तरह की बाते हैं दोस्तों आप पढ़ सकते हैं अगर एक एक बाते में पढ़ने लग दिया तो ये वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी और आगे दोस्तों परभावी कक्ष्या संचार के सिधान्त अब देखी ये सिधान्त हमें पता होना चा सिक्षन विदिया अनुकुल सिक्षन वातावरन के लिए क्या सिधान्त है यह हम पढ़ने की कोशिश करते हैं सिक्सको के लिए सिधान्त क्या है अब देखिए इसके अंदर क्या है कि एक बिनट रुगे अब इसमें है एक यथार्थ वादी आतम अवधारना और आसपास के वातावरन के वारे में समवेदन सील होना अब इसके अंदर के हैं दोस्तों कि हमने जो धार्णाई बना रखी है उसको जानने का प्रयास करना चाहिए वास्तों में सविकार करना चाहिए कि रियल्टी में क्या है अब जैसे मैंने आपको पहले भी बताये था एक चीज कि हम कई वार अवधार्णा बना लेते कि ये जो बच्चा ये बहुत अच्छा बच्चा है और अगर कोई स्टूडेंट या कोई और आके हमें कहीं कि ये बच्चा इसमें ये कमी और उसकी बातों को हम नकार देते हैं क्योंकि हमने उसके बारे में पहले अवधार्णा बनाई ह तो अव धारणाव को हमें तोड़ देना चाहिए हमें सही तरीके से सोचना चाहिए कि सही क्या है और गलत क्या है ये चीज हमारे सिक्षा पर भी लागू होती है दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड़ कोर्ष भी जोईन कर सकत है इसके अंदर हम आपको सभी टैन यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं इसके साथ साथ दो हजार बारा से लेके दिसंबर दो हजार उनिस तक ओल्ली एर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाईज कोशन जैसे कि आज तक विसर्च के कोशन आ चुके हैं वह हमने इस तरीके से सभी टैन यूनिट के जो कोशन है आपको अलग-अलग किये हुए मिलेंगे इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी टैन यूनिट के लाइव मोक टेस्ट देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा पेड़ कोर्स जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व अवधान बना रखी अपना विलीव जो बना रख है उससे परहटके भी सोचने की कोशिस करनी चाहिए और आगे देखते हैं विश्य वस्तों में दक्स्ता का विकास डवलप प्रोफीशियंसी इन सब्जेक्ट मैडर अब हम जो चीज हम पढ़ा रहे हैं जो विश्य होनी चाहिए और अगर हमें जरूरत पड़े तो time to time समय के अनुसार हमें उसमें विकास भी करना चाहिए नहीं नहीं चीजे आ रहे हैं उनको हमें सीखना चाहिए जैसे आज के समय में हमारे पास Facebook है Twitter है और इन चीजों का हमें घ्यान होना चाहिए जैसे YouTube है YouTube का हमें घ्या करना चाहिए और आगे सिक्सार्थी को समझना यह बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों टीजर के लिए अंडर्स्टेंड दा लर्नर जो बच्चा पढ़ रहा है उसे हमें समझना बहुत जरूरी है कि उसके उसकी thinking क्या है और वो किस तरह से पढ़ रहा है उसका वातावरन क्या है यानि कि उसकी घर की condition कैसी है तो यह सारी चीजे हमें थोड़ा सा ध्यान में रखना जरूरी है और जितना ज्यादा हम बच्चे को समझ पाएंगे उतना ज्यादा हम अपने teaching को बहतर तरीके से कर सकते हैं प्रभावी संचार कोशल effective communication सकी अब यह देखिए यह चीज भी होती है जो teacher होता है कई teacher होते की बिल्कुल CVS होके पढ़ाएंगे कई teacher होते की हसी मजाग में पढ़ाएंगे जिससे बच्चे खेलते रहते हैं यानि कि खेलने का मतलब उन्हें मजा आता रहता जब वो पढ़ते है ठीक है तो प्रभावी संचार कोशल का होना भी बहु की वीडियो में बताय है कि six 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 astaka क्या होता है जिसके अंदर six CPU सब कुछ निरधारित करता है क्या पड़ाई क्या पढ़ाना है ठीक है और चातर के द्री तो वो होता है जिसमें चात्रों का इंवोल्मेर्ट होता है चातरों से हम हमें पूछना चाहिए कि आपको कौन सा लेस होगा जब शिक्षक और छातर दोनों मिलके रणनीती त्यार करेंगे तो वो तब हमारी शिक्षा बहुत अच्छी होगी आगे दोस्तों सिक्षक का वस्तु निष्ट और कत्व्य निष्ट अब देखिए यह चीज हमारी लागू होती जो सरकारी स्कूल है उसके उपर परसनली सुना कि जो सरकारी स्कूल के टीचर है वो कई वार यह कह देते कि आज मेरा पढ़ाने का मूड नहीं है आज मैं नहीं पढ़ाऊंगा तो इस तरह से बहुत सारी वह बाते करते लेकिन उनको कर्तव्य समझना चाहिए कि हमारा कर्तव्य क्या है सरकार हमें इतने देश नियमित करने के सिद्धांत अब इसके अंदर देखते हैं दोस्तों इसके अंदर किस तरह से हैं अब देखिए इसके अंदर मुख्य रूप से एक सबत का यूज किया जाता है समार्ट समार्ट का मतलब होता है ऐसका मतलब होता है सपेसिफिक विसीष्ट यानि कि वि मजरिविल का मतलब यह होता है अचीविल और ऐसी हमें चीज बताने है जो बागने है जो और आगे रिलाश्टिक या थार्थवादी यानि कि जो यानि कि सही रूप से सही माइने में लागू होती हो वो चीज हमें बतानी है, हमें कालपनिक चीज़े ऐसी नहीं बतानी कि जो कहीं अस्तितों के अंदर ना हो, हमें ऐसी चीज़े बतानी है जो अस्तितों के अंदर हमारे नेजर के अंदर कहीं ना कहीं एक्जिस्ट करती हो, टाइम फ्रेम, धारित समय सिमा, जो हम टाइम लेके चल रहे उसके अंदर वो हमारा स्लेवस है हमारी टीचिंग है वो एक दिन में पढ़ाना चाहिए लेकिन दस दिन उसके लगा रहे ऐसे करेंगे तो हमारा जो स्लेवस है वो बहुत ज्यादा लंबा खिंची जाएगा ठीक है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे भी कई तरह की चीज़े है जैसे प्रोपर सिक्वेंस जो हम पढ़ा रहे उसकी सही सिक्वेंस होनी चाहिए कि पहले क्या पढ़ाना फिर क्या पढ़ाना फिर क्या पढ़ाना ऐसे नहीं है कि बिलकुल बगैर सिक्वेंस से हमें नहीं चलना चाहिए सुबोध भासा का प्रियोग अब द से बच्चे असानी से समझ अब गई कई तरह के चीज़े ऐसी हो सकती ही कि जो सिंबल हम जैसे हम इसमें बात किए है ठ्रैफिक wiekor सकता कि जो सिंबल हम ट्रैफिक laid के इंडिया में यूज़ करते हैं वो अमरीका में यूज़ ना कि जागे ओं जापान के जो similar वो हम इंडिया में यूज नहीं कर सकते बच्चों के सामने तो हमें ऐसे परतिकों का यूज करना चाहिए जो हमारे इंडिया में ज्यादा पर्चनल में हो जिनको ज्यादा बच्चे अच्छे से समझ सके आगे दोस्तों प्रासंगिक अभ्यास relevant practice अब इसके अंदर क्या हमें बहुतтом .Cutine practice नहीं देना चाहिए हमें बक्षों को वही वादर सबसे पहलेillon में बक्षों को समझना चाहिए कि बच्चे की समता क्या है किस तरह से वह वा कर सकते हैं उनकी योग देता क्या क्या उस ही कैंसार हमें उनको home work य। देना चाहिए ऑर आगे जोस्तों हमार प्रासंगिक और उचित विदिया मेडिया का चैन अब देखिए हमें ऐसे मीडियम का चैन करना चाहिए जो ज्यादा से ज्यादा बच्चों को सही लगे अब देखिए मान के चलते हैं कि हम बच्चों को कहने लगे कि हम आपको आज से यूटूब पर पढ़ाएंगे कलास के अंदर कहने लगे हो सकता है ज्यादा तर बच्चों के पास मोबाईल ही जाओ तो वो कैसे पढ़ पाएंगे ठीक है तो इस तरीके से हमें ऐसे विधी का यूज करना है जो ज्यादा से ज्यादा बच्चे उसमें इन्वोल्मेंट हो सके और असानी से उसको लेज़के विधियो मीडिया का उप्योग यूज वेराइटी ओफ मैथर्ड एंड मीडिया ये कक्सिया सिक्षन में छात्रों को रूची बनाए रखने में नुवस्ता को बचाने के लिए जरूरी है अब देखिए इसके इंदर क्या है कि हमें समय समय पर हो सके तो जो हमारा पढ़ान आने मैटीरियल दिखाया जाता था है तो बच्चोल में एलग मीडिया का यूज कर ले रूच करना चाहिए ताकि बच्चों में रूची आसके और वह अच्छे से पढ़ सके और आगे दोस्तों अच्छी गुणवता वाले मीडिया का उप यूग अब हमें जो भी हम मैठ यूज कर रहे हैं तीचिंग मीडिया का यूज करें वह अच्छा होना चाहिए अब वही बात आ रहे हैं जैसे कि हम सेटो बोक्स यूज कर रहे हैं तो वह ऐसा होना चीज जिसके अंदर बिल्कुल सही क्लियर क्वालिटी आए और उसके अंदर आवाज वह बहुत अच्छी ह जाने के लिए मना कर देंगे और वो उनका जी चुराएगा उस गलास में जाने के लिए और आगे दोस्तों हमारे पास सिक्सन अधिगम में विभिन मीडिया का एकी करण इंटीग्रेशन ऑफ डिफरेंट मीडिया अब देखे इसमें देखते हैं छात्रों को यह नहीं लगना चाहिए कि मीडिया और सिक्शक पर्थक पर्थक है वो धान के लिए अगर छात्रों को एक वीडियो फिल्म दिखाई method चाहे तो उसके बाद पर उसके शव्य को हूनी चाहिए अब देखे जो चीज परात्व की रीश्की ना बदिःजों के लिए दिखा है जा मरा जो हमçeस साथ we रिलेट करके उनको उधारण देखे बताना चाहिए कि देखे उस फिल्म में ये बात इस तरीके से बताई थी तो उस पे हमें विच्यार करना चाहिए ताकि बच्चों को लगे कि हाँ ये बात हमारे सिक्षन से रिलेटिड है तब ही हमारा जो कलासरूम कमने के सनव बहुत अ और आगे देखते दोस्तों अनुकुल सिक्षन वातावरन बनाने के लिए प्रिंशिपल ओफ क्रेटिंग कंड़क्टिंग लर्निंग अन्वायरमेंट अब देखे वातावरन बनाने के लिए क्या सिध्धान्त होने चाहिए कक्षया में विध्यार्थ्यों की संख्या सीमित होनी चाहिए जो बच्चों की संख्या वो लिमिट में होनी चाहिए ऐसे नहीं कि सो डेड़ सो बच्चे ले ले और उनमें अच्छे से पता ही नहीं चल रहा कौन बच्चा क्या कर रहा वह बहुत ज्यादा हो जाता है तो लिमिट होनी चाहिए ककसे में बैठने की उचीत वयवस्ता होनी चाहिए बैठने का जो तरीका वो सही होना चाहिए यह सारी बात दोस्तों आप बिल्कुल असानी से समझ सकते हैं ज्यादा फोकस करने की जरूत नहीं है और छात्रों के सामज के साथ मेत्री पूरण संबंद नहीं कर सकते हैं अब बच्चों को यह लगना चाहिए आफ जादा तर क्या होता कि जो बच्चेयं वह टीचर से डर्ते हैं पहले के टाइम में बहुत पीटते थे इस वज़े גם उनके पास नहीं अरते थे और कुछ पूछने से भी कत्राते थे तो माहूल ऐसा बनाना चाहिए कि बच्चे डरेना कोई भी बात पूछे तो वो बिल्कुल आसानी से हमारे पास आसके परती पुष्टी तंतर की स्थापना सैटिंग अप ए फीडवेक मेकैनिजम अब हमें ऐसा वहाँ पे बनाना चाहिए सिस्ट बात है तो वो आफ़ा हमें आधी च्छोटी के अंदर आके बता सकते हैं या फिर आप मेरा फोन ले सकते हैं अगर किसी को बात बतानी तो वो बता सकते हैं या कि इस तरह का हमें सिस्टम बनाना चाहिए जिसस्य बच्चा बिल्कुल असानी से फीडवेक देशके और आगे दोस्तों हमारे पास नमोन वेशन के लिए प्रेवित करना एंकोरेजिंग इनोवेशन अब बच्चे में ये चीज विख्षित करने चाहिए कि बच्चा नहीं नहीं चीजे खोज के लेके आए अब देखें बच्चों को नहीं नहीं एक्सपेरिमेंट करवाने चाह चाहिए कि हम इस दिन को ये परत्योगिता करने वाले हैं और उस परत्योगिता में जो सबसे ज्यादा अच्छा प्रोजेक्ट बनाएगा उसको हम समानित करेंगे यानि कि एनकोरेज करना चाहिए बच्चे को आगे बढ़ने के लिए अब है परवल परवलन परदान करना प्रोवाइडिंग री फोरेंसमेंड इसके नदर क्या होता है कि बच्चा जो भी काम कर रहा है उसकी हमें परसंसा करने चाहिए उसका प्रुस्कार करना चाहिए समाजिक माननेताव आदिके माध्यम से शिक्सार्थों को परवल परदान किया जा सकता यानि कि बच्चे को encourage कैसे किया जा सकता जब हम उसको इनाम देंगे उसकी परसंसा करेंगे दो-चार लोगों में कहेंगे कि आपका बच्चा तो बहुत अच्छा पढ़ता है और जब बच्चा आपने वारे में सुनता ना कि मेरे वारे में तो वो लोग है वो ऐसा कहे रहे थे कि ये तो बच्च का होना चाहिए एड़िटेन्मेंट का मतलब होता है दोस्तों जो हम पढ़ा रहे हैं उसके अंदर शिक्षा भी होनी चाहिए और मनोरंजन भी होना चाहिए दोनों चीजें इंक्लोडिंग होनी चाहिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इसमें से कई वार सब्सक्राइब किजिए और घंटे का बटन जरूर दबाएए ताके आप हमारी आने वाली वीडियोज को असानी से देख सके हैं थैंक्यू दोस्तों